इसको अपने पोर्टफोलियो में लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। ऐसी विंडो जहां से ऑपरेटर आपको झांक रहा हो। सिर्फ आपने देखना है कि आपका सीखा हुआ कोई टेक्निक एरिया ऑफ एक्शन में है क्या, है तो कर दो, नहीं है तो रुको, समझो, देखो कहीं आप ट्रैप तो नहीं हो रहे हो। हाय एवरीवन, आज हम फिर से आ गए 100 डेज चैलेंज की न्यू वीडियो के साथ। तो आज हम सीखने वाले हैं area of action. Without action you can't do reaction, है ना। वो बोलते हैं ना, माइकल जैक्सन बनना है तो पहले एक्शन करना सीखना पड़ेगा, राइट। तो आज हम सीखेंगे एरिया ऑफ एक्शन। तो एरिया ऑफ एक्शन क्या है? एरिया ऑफ एक्शन को मैंने कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। ये पार्ट्स में एक डांसिंग एरिया है, मतलब ऐसी जगह, ऐसा वो पर्टिकुलर एरिया जहां पे आके स्टॉक में फ्लक्चुएशन ज्यादा होती है, ठीक है। एक ऐसा point upside window and downside window, ऐसी विंडो जहां से ऑपरेटर आपको झांक रहा होगा, तो आपको जैसे ही वो झांके तुरंत उसको क्रैप कर ले। तीसरा एलिफेंट कैंडल। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि मार्केट में सडनली बड़ी-बड़ी कैंडल्स बननी स्टार्ट होती है, उसका रोल क्या है, राइट। एंड चौथा previous day high low range. ये बहुत जरूरी है आपको समझना कि एरिया ऑफ एक्शन कहां पर है, क्योंकि सब लोगों को मोस्टली क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, कौन सी Strategy कैसे यूज करें। तो अब मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं एरिया ऑफ एक्शन, जिसके अंदर कुछ तीन चार बातें लिखी हुई हैं। आपको एरिया ऑफ एक्शन हमेशा मार्क करके रखना है और देखना है एरिया ऑफ एक्शन के अंदर आपको कौन सा पैटर्न्स मिल रहा है। सिंपल। अब अगर मैं आपको एक चीज ये बोल दूं कि आपको दिल्ली पैदल जाना है और मुंबई से एक सामान लेकर आना है, तो आप क्या करोगे? कोई ट्रेन में जाएगा, कोई बस में जाएगा, कोई बाय एयर जाएगा। मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? मुंबई से सामान लाना। अब मुझे ये पता है मुंबई से सामान लाना है, मुझे रास्ते से वो सामान नहीं लेना। तो ऐसे ही एरिया ऑफ एक्शन क्या है, आपने जो भी सीखा है, अगर आपका एरिया ऑफ एक्शन है, सिर्फ आपने देखना है कि आपका सीखा हुआ कोई टेक्निक एरिया ऑफ एक्शन में है क्या, है तो कर दो, नहीं है तो रुको, समझो, देखो कहीं आप ट्रैप तो नहीं हो रहे हो।
और यही एकमात्र ऐसी टेक्निक है, जब आपको एरिया ऑफ एक्शन पता चल जाएगा तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि एरिया ऑफ एक्शन में ऑपरेटर का पंजा पार्ट वन बन रहा है, टू बन रहा है, शेर का पंजा बन रहा है, शेर का पंजा पार्ट टू बन रहा है। तो मैंने आपको जो कंसेप्ट सिखाया है उस कंसेप्ट को यूटिलाइज कैसे करना है, that is called the area of action. ये एक्शन करना नहीं सीखे ना तो लाइफ में जैक्सन कभी बन ही नहीं पाओ। करना है जैक्सन वाला डांस तो सीखना पड़ेगा एक्शन वाला रोमांस। ध्यान रखना मेरी ये बात। तो आज सबसे पहले हम पहला पार्ट सीखते हैं ट्वेंटी फोर्टी। अब इसको याद ऐसे ही रखना है ट्वेंटी फोर्टी, ठीक है, नहीं तो इसको याद रखो चार सौ बीस के नाम से, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस टेक्निक में ट्वेंटी एस एम ए का यूज करना है और फोर्टी एस एम ए का यूज करना है, राइट। मैं इसको डांसिंग एरिया क्यों बोलता हूं, ध्यान से समझना। पहली बात, ये डेली टाइम फ्रेम में यूज करना है। इस कंसेप्ट को इंट्राडे में यूज करना चाहते हो तो मिनिमम टाइम फ्रेम टू आवर्स या फोर आवर्स का यूज करना है, राइट। पहला ट्वेंटी फोर्टी आपको बताएगा स्टॉक का ट्रेंड। ये वो ट्रेंड है जो सच में आपका रियल फ्रेंड है। बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता कि ट्रेंड कब चेंज होता है, कब बनता है। तो मेरा ये ट्वेंटी फोर्टी वाला कंसेप्ट डांसिंग एरिया आपको बताएगा स्टॉक का ट्रेंड बुलिश है या स्टॉक का ट्रेंड बियरिश है। सिंपल सा एक कंसेप्ट है, आप उसको ध्यान से बस मार्क करते चलिए। अभी ये फोर्टी एस एम ए है और ये ट्वेंटी एस एम ए है। स्टॉक में ट्रेंड चेंज कहाँ होगा? जब ये ट्वेंटी एस एम ए फोर्टी एस एम ए को काटेगा, राइट। यहां पे हो गया ट्रेंड चेंज। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ लोग मूविंग क्रॉसओवर का गेम करते हैं। नहीं, अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं भी आपको मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर का गेम बताने वाला हूं और इस वीडियो को आप स्किप करने वाले हैं, तो ध्यान से इस वीडियो के नेक्स्ट थर्टी सेकंड्स और देखिए, आपको समझ आ जाएगा कि ये क्रॉसओवर का झोल जाल है या सच में एक रियल ऑपरेटर का माया जाल है, ठीक है। तो आपको क्या देखना है, अगर ये ट्वेंटी ने फोर्टी एस एम ए को क्रॉस किया तो आपके पास क्या आता है, आपको पता चलता है कि ट्रेंड अप साइड में है, राइट, ट्रेंड अप साइड में है। और आपको अब क्या करना है, आपको सिर्फ बाय का ही ऑर्डर प्लेस करना है। कैसे करना है ये टेक्निक मैं आपको बताता हूं। अब आप देख रहे होंगे ट्वेंटी और फोर्टी एस एम ए जब चल रहा है तो बीच में एक गैप आप लोगों को दिख रहा है।
राइट। ये जो गैप है गाइस 20 और 40 के बीच में, इस गैप के को ही मैं डांसिंग एरिया बोल रहा हूं, राइट। अब मैं आपको इसको एक वेरी सिंपल वे में टेक्निक बताता हूं कि ये कैसे काम करता है। देखो गाइस, ये चल रहा है 40 SMA और ये चल रहा है 20 SMA। तो अब हमें क्या करना है गाइस, प्राइस चल रहा है ऊपर, प्राइस नीचे आए बाय करो इसी रेंज में। हमेशा ध्यान रखना, बाय करने के लिए आपके पास वो रेंज है, यूज द कैंडलस्टिक जो मैंने आपको बताया, शेर का पंजा पार्ट 1, शेर का पंजा पार्ट 2, राइट। यहां पे आए बाय करो, फिर वापस आए, फिर बाय करो, फिर ऊपर जाए, फिर नीचे आए, फिर बाय करो, यहां बाय, यहां बाय, यहां buy. One of the best technique for doing the swing trade. इसको अपने पोर्टफोलियो में लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। और कुछ लोग बोलते हैं आप इन्वेस्टमेंट के इतने इतने अच्छे शेयर्स कैसे निकालते हो, तो मेरे पास इन्वेस्टमेंट का इससे भी अच्छा, आप सुनो, इससे भी अच्छा यूनिक टेक्निक है, बट इससे थोड़ा सा मिलता जुलता है, ठीक है, क्योंकि जो एरिया इसमें मैंने मूविंग एवरेज से बनाया, ऐसे ही उसमें कुछ एरिया मैंने दूसरे कंसेप्ट से बनाया, राइट। तो आप ध्यान से देखिए इस कंसेप्ट को, ये जितनी बार ऊपर जाएगा उतनी बार जाएगा। एक और बात, जब तक ट्रेंड चेंज ना हो तब तक हमें उसी साइड में प्ले करना है। सपोज अब अगर ट्रेंड चेंज होता है, है ना, अब अगर ट्रेंड चेंज होता है तो सेम तरीका मैं यहां पे भी फॉलो करूंगा। प्राइस ऊपर आया, यहां सेल, फिर आया, फिर ऊपर गया, फिर सेल। इसको बोलते हैं dead cat bounce. I hope मेरे इस छोटे से लॉजिक से आपको ये समझ में आ गया होगा कि ट्रेंड अपसाइड में कब होता है, जब क्रॉसओवर अपसाइड में होता है, और ट्रेंड डाउनसाइड में कब होता है, जब क्रॉसओवर डाउनसाइड में होता है। तो इस Strategy से हमने क्या सीखा, trend is our best friend. But कुछ लोगों को ये सच में नहीं पता होता कि ट्रेंड कैसे एनालाइज करते हैं। आज ही इस कंसेप्ट को जाकर Nifty और Bank Nifty में नोट कर लेना, इससे अच्छा Strategy आपको Bank Nifty में इस पूरे इंडिया में आपको कोई नहीं बता सकता, अगर आप वाकई में ही एक स्विंग प्लेयर हैं।
जो लोग जानते हैं कि Nifty में कितना अच्छा कंसेप्ट मैं लिख कर देता हूं लोगों को, जिससे वो अगले दिन के लिए प्रिपेयर हो जाते हैं, वो उसका कुछ थोड़ा सा पार्ट मैं इसी तरीके से निकाल कर लिखता हूं, राइट। तो ऐसे ही मैंने जो आपको डांसिंग एरिया बताया उसमें हमने यूज किया 20 40, राइट। मैं इस कंसेप्ट को जरूरी नहीं है कि स्विंग ट्रेड्स के लिए ही यूज करूं, मैं इस कंसेप्ट को इंट्राडे प्लस स्विंग दोनों करने के लिए यूज करता हूं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस कंसेप्ट को कैसे देखते हैं, फर्क पड़ता है आप उस कंसेप्ट से कैसे कमाते हैं, राइट। तो आपको आज जो मैंने बताया है ये एक इसका बेहतरीन तरीका है मार्केट में ट्रेंड अप और डाउन करने का। अब आगे मैं जो आपको बताने जा रहा हूं वो कंसेप्ट है 20 का 200, राइट। इसमें हम टाइम फ्रेम 15 मिनट का यूज करेंगे और 2 मूविंग एवरेजेस यूज करेंगे। गाइस, मैं बार-बार आपको एक चीज बोल रहा हूं, मैं कोई क्रॉसओवर वाला गेम नहीं बताता, मैं वो ट्रेनर नहीं हूं जो ट्रेनर आपसे पैसा लेकर आपको एक अधूरी जानकारी प्रोवाइड करे। मैं सिर्फ आपको एक अच्छा ज्ञान देना चाहता हूं जिससे आप अपनी नॉलेज को इम्प्रूव कर सकें। आज हम सीखने वाले हैं 20 का 200। जी हाँ, इससे आप बना सकते हो 20 का 200। देखें ये कंसेप्ट क्या है 20 का 200। तो चलिए, इसमें मैं यूज कर रहा हूं 15 मिनट टाइम फ्रेम और एक 20 SMA और एक 200 SMA। ध्यान से समझना मेरी बात, मुझे इसमें क्रॉसओवर से कोई लेना देना नहीं है, मुझे इसमें उसके डाउनवर्ड से कोई लेना देना नहीं। इस Strategy में मुझे मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर का कोई गेम नहीं करना, सिर्फ आपको एक चीज समझानी है। जब प्राइस 15 मिनट में 200 के नीचे होता है 20 SMA, right, तो आपने ये चेक करना है कि ये जो गैप है 20 और 200 के बीच में, ये गैप सबसे ज्यादा कम कहाँ हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल Nifty 200 के नीचे चल रहा था, 200 SMA और 20 SMA ऐसे गया और ऐसे आ गया। तो अब ध्यान से देखिएगा, जब कभी 20 SMA और 200 SMA का बीच का गैप, ये दोनों 10x हैं, ये आपस में एक दूसरे के पास नहीं रहेंगी। In short for simple way कि ये दोनों सबसे बड़े दुश्मन है। जब ये दोनों आपस में मिलेंगे, ये एक दूसरे से फाइट करेंगे और वापस से अलग हो जाएंगे। तो उसी तरीके से आपने वेट करना है सिर्फ जब ये दोनों एक साथ मिलने की कोशिश करें और गैप कम हो जाए, तो गाइज उसी गैप में कुछ ना कुछ आपको एरिया ऑफ एक्शन का मटेरियल यूज करके उसको प्ले करना है। कोई आपको शेर का पंजा पार्ट वन मिले, पार्ट टू मिले, इस रेंज में सेल कर देना है आपको। अगर 200 के नीचे 20 एसएमए चल रहा है तो ठीक है, और अगर प्राइस 200 एसएमए के ऊपर चल रहा है तो आपको वेट करना है कि कब ये जो गैप है कब यहां से कम होगा। जैसे ही वो गैप कम हो, आपको पोजीशन बनाने के लिए रेडी रहना है। अक्सर आपने देखा होगा 200 नीचे है और 20 ऐसे आ रहा है और ऐसे जाके ऐसे हो जाता है, राइट। तो ये वो एरिया है, ये वो एरिया है जिसको हम बोल रहे हैं एरिया ऑफ एक्शन का डांसिंग एरिया। यहां पर सर्च करो वो पैटर्न जो बुलिश हो, जो बाइंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हो। मैं जानता हूं गाइस ये कंसेप्ट आप लोगों के लिए थोड़ा डिफरेंट है, बट इस वीडियो को 2 से 3 बार देखोगे तो समझ में आ जाएगा। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता है तो मैं हूं ना, तो आप मेरे कम्युनिटी लिंक को ज्वाइन कीजिए और इस सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करिए। मैं वहां पर डेली एक अपडेट करता हूं। यस, कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी आप मुझसे वीडियो के कमेंट में पूछिए और कम्युनिटी ज्वाइन कर लीजिए और उसका आंसर मैं आपको कम्युनिटी में प्रोवाइड कर दूँ, राइट। ये था आज का 2040 का रियल फंडा और 20 का 200। ये एक ऐसा कंसेप्ट है, हो सकता है आप लोगों को थोड़ा सा डिफिकल्टी हो, बट आपको घबराना नहीं है। ध्यान से, शांति से इस वीडियो को 2 बार देखना है, अपने समझ में आ जाएगा, मैं इस बात की गारंटी देता हूँ। मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है कि 20 एस एम में प्राइस का एक मैग्नेटिक है। तो आपने देखा है ना, जब दो चुंबक आपस में मिलते हैं अपोजिट, तो वो एक दूसरे को पीछे धकेलते हैं। ये जो कंसेप्ट है मैंने आपको पूरा बताया है, आप इस कंसेप्ट को जाकर चेक करिएगा। मेरी वीडियो के नीचे आपको एक कम्युनिटी लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, मेरी कम्युनिटी लिंक को ज्वाइन करना ना भूलिएगा। और आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट को सीखना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बहुत जल्दी मैं आपसे मिलने वाला हूँ 3 दिसंबर, तो मुझसे मिलना ना भूलिएगा। ये एक फेस टू फेस मीटअप होगा और इस मीटअप में मैं आपको बताऊंगा 2 मल्टी बैगर स्टॉक जिससे आप अपना पोर्टफोलियो बूस्ट कर सकते हैं और आपका म्यूचुअल फंड का प्लानिंग खत्म हो जाएगा इन दो स्टॉक। तो मुझसे मिलना ना भूलिएगा। Thank you so much guys.